Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मैथ्स का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 8th standard के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 10 division of polynomials, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन चैप्टर है दोस्तों। तो आज हम बात करेंगे इस चैप्टर का लेक्चर नंबर एंड जैसे कि आपको पता ही है कि इसके पहले जो हमारा लेक्चर था उसमें हमने चैप्टर नंबर 9 जस्ट कंप्लीट किया था। तो अगर आपने नहीं देखा है वो चैप्टर नंबर 9 के जितने भी वीडियोस हमने डाले तो जरूर से देख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर था। एंड दोस्तों बात करें तो आज जो हम लोग का चैप्टर नंबर 10 जो शुरुआत होने जा रहा है, बात करें तो 8th standard के मैथ्स सब्जेक्ट में ये यहाँ से पार्ट 2 की शुरुआत होने जा रही है। आप देख सकते हो अपने टेक्स्ट बुक में, अगर आपके पास टेक्स्ट बुक जरूर से होगा तो टॉप पे लिखा हुआ है पार्ट 2, यानी कि हम लोग का पार्ट 1 जो था लगभग हाफ सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। नॉर्मली बात करें मैथ्स की 8th standard, and यहाँ से पार्ट 2 शुरू हो रहा है जो कि आपको आगे वाले सेमेस्टर में आएगा। हो सके तो बाकी के प्रीवियस भी कुछ आ सकते हैं, तो इंपॉर्टेंट यही है कि आपने प्रीवियस भी लेक्चर्स देखने हैं और आपको आगे के भी लेक्चर्स देखने हैं, दोनों ही बहुत आपको हेल्पफुल होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा कंसेप्चुअल होने वाले हैं। कंसेप्ट के लिए पढ़ाई करो दोस्तों, जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूँ कि कंसेप्ट है तो आप कहीं पे भी जाओ, कहीं पे भी जाओ, किधर पे भी जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट आने वाला है ये सब चीज़ें। तो बात करते हैं आज के इस लेक्चर की, जो चैप्टर का नाम है हमारा Division of Polynomials. सबसे पहले तो बात करेंगे कि पॉलिनोमियल्स का मतलब क्या होता है। तो हमने ये चीज़ सेवेंथ में भी थोड़ा बहुत डिस्कशन किया था, अगर आपको याद होगा आपके पुराने स्टैंडर्ड का कुछ चीज़ें। तो हम बात करेंगे सेवेंथ स्टैंडर्ड की कुछ चीज़ें यहाँ पे। Let's suppose कि अगर आपको कोई पूछता है यहाँ पे कि थ्री ए प्लस ए कितना होगा, तो आप क्या बोलोगे? That is तीन ए है यहाँ पे, एक ए प्लस करना है, तो तीन ए प्लस ए के कितना हो जाएगा, चार ए हो जाएगा। तो यही चीज को तो हम लोग क्या बोलते हैं, पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल का मतलब क्या होता है, if there are some equations which are arranged in such a manner that उसके अंदर बहुत सारे वेरिएबल्स इस तरह अरेंज है, चाहे वो प्लस हो रहे हो, माइनस हो रहे हो, मल्टीप्लाई हो रहे हो, डिवाइड हो रहे हो, तो उसको हम लोग पॉलिनोमियल बोलते हैं। और भी कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे लेना चाहूंगा। Let's suppose यहाँ पे seven x minus four x, इसको मैं क्या बोलूंगा कि सात एक्स में से चार एक्स गया, कितना बचेगा, तीन एक्स बच गया। वही अगर मैं बात करूं two x multiply by four x, तो यहाँ पे कैसे होता है कि टू और फोर आपस में मल्टीप्लाई होके एट हो गए और एक्स और एक्स आपस में मल्टीप्लाई होके एक्स स्क्वायर बन गया, ठीक है ना, ये भी आपने किया हुआ है ऑलरेडी। और वही अगर बात करें हमने लाइक हम लोग का जो चैप्टर है वो है डिवीजन के ऊपर, तो यानी कि आपने प्लस का सीखा हुआ है, माइनस का सीखा हुआ है, मल्टीप्लीकेशन का सीखा हुआ है और डिवीजन का भी सीखा होगा। लेकिन यहाँ पे जो डिवीजन है एक प्रॉपर तरीके से हम लोग जाएंगे। सबसे पहले कुछ बेसिक्स तो मैंने आपको बता दिया, that is plus कैसे करते हैं, माइनस कैसे करते हैं, मल्टीप्लाई, और ये ऑलरेडी आपको आता है सेवन स्टैंडर्ड में कंप्लीटली एक चैप्टर था इसके ऊपर, और वो चीज आपने सीखा भी अच्छे से। तो कुछ एग्जाम्पल्स लूंगा सबसे पहले इनिशियली आपको कुछ चीज याद दिलाने के लिए, ताकि आप लोगों का जो बेसिक है वो एक बार कंसेप्ट फिर से गेन हो जाए। फिर हम लोग एक्चुअल जो टॉपिक है हमारा that is the division of polynomial, उसके ऊपर जाएंगे आज। तो पहले कुछ मैं आपको एक एग्जांपल सॉल्व करके दिखाता हूं कि किस तरह से गिवन पॉलिनोमियल्स अगर होता है उसको हम लोग मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या फिर जो भी प्लस माइनस दिया हो उसको कर सकते हैं। तो सॉल्विंग द पॉलिनोमियल्स, तो यहाँ पे मैं आप क्या क्या करता हूँ, कुछ एग्जाम्पल सबसे पहले करा देता हूँ ताकि आप लोग को कंसेप्ट पता चल जाए। ओके, तो लेट्स स्टार्ट. मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, अगेन आपके टेक्स्ट बुक से ही ले रहा हूं यहाँ पे, जो कि है three x square minus two x, ठीक है ना। तो three x square minus two x मैं ले रहा हूं यहाँ पे, ठीक है, और उसको मुझे मल्टीप्लाई करना है four x square minus three x square से, ठीक है। चलो इसको मुझे मल्टीप्लाई करना है four x square minus three x square से, ठीक है। इसको मुझे इससे मल्टीप्लाई करना है एंड माइनस करना है, ठीक है। ये हो गया, ओके। हम्म, ये फोर एक्स क्यूब है, ओके, इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेना, three x square minus two x, four x cube minus three x square, ठीक है। इस तरह से हमें इसको सॉल्व करना है। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, अभी आप देखोगे ये एक टर्म हुआ, यानी कि एक पॉलिनोमियल हुआ, ये एक पॉलिनोमियल हुआ, ठीक है। अब इसको मुझे क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, बीच में कुछ नहीं है, यानी कि मल्टीप्लाई करके दिखाना है। तो आपको बस याद दिलाने के लिए कर रहा हूँ, क्योंकि ये चीज जो है ऑलरेडी आपने किया हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा करने में। बस आपको ये देखना है कि इसमें दो टर्म है, इसमें भी दो टर्म है, मैं क्या करूंगा, ये दोनों को एक एक बार इससे मल्टीप्लाई करूंगा। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ये जो पहला टर्म है थ्री एक्स स्क्वायर, ये पूरे को या थ्री एक्स स्क्वायर को ये पूरे के साथ मल्टीप्लाई करता हूं, यानी कि four x cube minus three x square के साथ एक बार मल्टीप्लाई कर लिया, ओके। बीच में क्या है, इधर पे माइनस है तो यहाँ पे माइनस डाल देने का, ये फिर टू एक्स है, इधर लिख दिया टू एक्स, और फिर ये पूरे ब्रैकेट को वापस से लिख दो यहाँ पे four x cube minus three x square. इस तरह से मल्टीप्लाई किया जाता है। कोई भी अगर दो ब्रैकेट में पॉलिनोमियल्स दिए हुए हैं अलग अलग, इस तरह से आप मल्टीप्लाई करोगे। सबसे पहले एक टर्म को ले लो, उसको पूरे से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, माइनस कर दो बीच में, जो भी साइन रहेगा, प्लस रहेगा तो प्लस, माइनस रहेगा तो माइनस, मैंने लिख दिया माइनस। फिर ये वाले को ले लो एंड पूरे के साथ मल्टीप्लाई करो। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। आप देखोगे ये थ्री और ये four x, three x square और ये फोर एक्स स्क्वायर, पहले ये वाला आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये दोनों मल्टीप्लाई होकर क्या बनेंगे, three multiply by four is twelve, ये एक्स स्क्वायर और ये एक्स क्यूब क्या बन जाएंगे, एक्स रेज टू फाइव बन जाएंगे। क्लियर है दोस्तों, समझ में आ रहा है? यानी कि ये थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर ट्वेल्व हो गया, नंबर को नंबर से करने का, अल्फाबेट को अल्फाबेट से करने का, तो थ्री फोर ट्वेल्व हो गया। एक्स स्क्वायर और एक्स क्यूब क्या बन जाएंगे, एक्स रेज टू फाइव। कैसे, एक फॉर्मूला होता है ना, a raise to m multiply by a raise to n is equal to a m plus n, यानी कि ऊपर के दोनों को प्लस कर दो खाली, एक्स स्क्वायर और एक्स क्यूब जब मल्टीप्लाई हो जाएंगे, यानी कि टू और थ्री प्लस होकर एक्स रेज टू फाइव बन जाएगा, ठीक है। बीच में माइनस से डाल दिया। फिर ये थ्री एक्स स्क्वायर को थ्री एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना है, तो थ्री थ्री जा नाइन हो गया, एक्स स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर क्या बन जाएंगे, एक्स रेज टू फोर बन जाएंगे, ठीक है, समझ में आ रहा है। ये माइनस से डाल दिया, ये two x multiply by four x cube, तो टू फोर जा तो एट हो जाएगा नंबर का, और ये एक्स और ये एक्स क्यूब मिलके बन जाएंगे एक्स रेज टू फोर। समझ में आ रहा है, बहुत सिंपल है। वही अगर बात करें, ये माइनस टू जो है और ये माइनस और ये माइनस मिलकर क्या हो जाते हैं, प्लस हो जाते हैं, ठीक है। तो ये माइनस टू एक्स और ये थ्री एक्स स्क्वायर, तो टू थ्री जा हो गया सिक्स, और ये एक्स और एक्स स्क्वायर मिलके हो गए एक्स क्यूब। इस तरह से आपको सॉल्व करना है। अब देखो कुछ कैंसिल आउट होते हैं क्या, तो आप देखोगे यहाँ पे ये twelve x raise to five minus nine x raise to four minus eight x to four, तो ये क्या हो जाएंगे दोनों मिलके माइनस नाइन माइनस एट कितना होते हैं, minus seventeen x raise to four हो गए। क्यों? क्योंकि दोनों के पास एक्स रेज टू फोर था, तो हम लोग प्लस कर सकते हैं उसको, माइनस माइनस प्लस होता है ना, तो plus seventeen x raise to four, but दो माइनस है इसके लिए एक माइनस का साइन आ गया और लास्ट में plus six x raise to cube, ये हमारा फाइनल इक्वेशन आ गया, ठीक है। इसका मतलब ये क्या हो गया दोस्तों कि यहाँ पे twelve x raise to five minus seventeen x raise to four and plus six x cube जो आया हमारे पास, इससे एक चीज क्या पता चला कि कितना सिंपल है ऐसे टाइप के पॉलिनोमियल्स को हमें सॉल्व करना। प्लस वाले भी आते हैं, ये तो थोड़ा हार्ड था, थोड़ा हार्ड मैं क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि आप लोग के हिसाब से थोड़ा हार्ड है, क्योंकि आपको दो अलग अलग पॉलिनोमियल्स को मल्टीप्लाई करना था। लेकिन इसी प्रकार आपको डिवीजन करना है, तो डिवीजन में आप भी सिखाने वाला हूँ। इसके बाद एक और एग्जांपल है जो कि माइनस का है, तो बहुत सिंपल है, उसको आप देख लेना, बहुत सिंपल है, इसके लिए मैं नहीं करा रहा हूँ। और इतना आपको पता चल गया कि कितना ईजी होता है Division ऑफ, ऑफ Polynomials को। अभी तो डिवीजन हमने स्टार्ट नहीं किया, ये बेसिक पढ़ रहे हैं बस आपको रिकॉल करने के लिए, आपको याद दिलाने के लिए कि ये सब चीज हमने ऑलरेडी सीखा हुआ है। अब मैं सीधा सीधा लेके चलता हूँ आपको हमारे पॉलिनोमियल के ऊपर। बट उसके पहले ना एक छोटा सा टॉपिक है डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल, इसको मैं बता देता हूँ डिग्री क्या होता है, ठीक है ना। इसको मैं रफ कर लेता हूँ सबसे पहले। उम्मीद करता हूँ कि ये एग्जांपल आपको समझ में आ गया होगा, थोड़ा बहुत आपको मेमोराइज हो गया होगा कि किस प्रकार हम लोग कोई भी गिवन पॉलिनोमियल को हम लोग मल्टीप्लाई कर सकते हैं, जो कि बहुत सिंपल होता है, ठीक है ना। तो अब एक और टॉपिक है हमारा जो कि बहुत ही बेहतरीन और इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जिसका नाम है डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल, ठीक है ना। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल। अब मुझे कोई भी पॉलिनोमियल अगर दिया होता है उसका डिग्री मुझे आइडेंटिफाई करना है, तो सबसे पहले तो ये समझना पड़ेगा कि what do you mean by a degree. अगर मैं बात करूं कोई भी डिग्री की, तो डिग्री का मतलब ये होता है दोस्तों कि अगर मेरा कोई भी गिवन पॉलिनोमियल है उसके पास सबसे हाईएस्ट इंडेक्स कौन सा है, ग्रेटेस्ट इंडेक्स। इंडेक्स का मतलब क्या होता है, पावर में रेस टू समथिंग लिखा रहता है ना, एक्स रेस टू फोर, तो ऊपर जो इंडेक्स होता है उसको हम लोग बोलते हैं इंडेक्स या फिर पावर। तो जिसके पास सबसे ज्यादा रहेगा वही उसका डिग्री रहेगा। लेट सपोज एक एग्जाम्पल आपको करके दिखाता हूं। यहाँ पे है three x square plus four x plus seven. Let suppose ये आपका एक एग्जाम्पल है, ठीक है। अब मुझे कोई पूछेगा कि ये जो पॉलिनोमियल है ना दोस्तों, ये दिस इज ए पॉलिनोमियल, ठीक है, बहुत सारे टर्म्स है, मतलब पॉलिनोमियल है। तो अगर मुझे कोई पूछेगा कि ये जो पॉलिनोमियल है इसमें डिग्री बताओ, डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल क्या है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में कभी कभी कि आपको एक इक्वेशन लिख के दे देगा, एक पॉलिनोमियल लिख के दे देगा और आपको पूछेगा कि identify the type of polynomial या फिर डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल, ठीक है ना, टाइप तो जाने दो, डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल पूछेगा। तो डिग्री मैंने क्या बताया कि जो सबसे हाईएस्ट पावर दिखेगा वही उसका डिग्री रहता है। तो सबसे हाईएस्ट पावर किसके पास है, इसके पास है, जो कि है टू, टू इसका हाईएस्ट पावर है, इंडेक्स सबसे हाईएस्ट टू ही है ना, तो डिग्री कितना हो गया टू, खत्म, सिंपल है, एक सेकंड के अंदर आपका आंसर आएगा। क्लियर है। एक और एग्जांपल है यहाँ पे, लेट सपोज यहाँ पे seven x raise to four plus five x square plus three x, मैं अपने मन से दे रहा हूँ, ठीक है, समथिंग है ऐसा ही। अभी आपको पूछा है कि इसमें भी आपको डिग्री बताओ, डिग्री कैसे बताओगे, सबसे पहले देखो कि किसका पावर सबसे ज्यादा दिख रहा है, सबसे पावर ज्यादा किसका दिख रहा है, फोर का। तो सीधा सीधा लिख दो कि डिग्री जो है इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल का जो कि आ रहा है four, degree is equal to four. Clear है, कितना सिंपल है दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया। एंड अब सीधा सीधा मैं आपको लेके चलता हूं हमारे एक्चुअल जो टॉपिक है, जो कि ऑलरेडी मैं आपको बता रहा था कि how to divide a polynomial, ठीक है। तो इसमें भी बहुत सारे स्टेप्स होते हैं, स्टेप बाय स्टेप हम लोग जाएंगे। तो सबसे पहले आज जो हम लोग सीखेंगे कि to divide a monomial by a monomial, यानी कि मोनोमियल का मतलब क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था ना स्टार्ट में, पॉलिनोमियल कब बोलते हैं, जब उसके अंदर बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे कि इसमें एक टर्म है, इसमें एक टर्म है, पॉलिनोमियल हो गया। लेकिन एक सिंगल टर्म है जैसे कि सेवन एक्स, ठीक है, वो मोनोमियल होता है। तो अगर कोई भी मोनोमियल को मोनोमियल से ही डिवाइड करना है तो किस तरह से डिवाइड करेंगे, तो यहां से समझ लो हमारा एक्चुअल टॉपिक शुरू हो रहा है हमारे इस चैप्टर का, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो ध्यान से देखना दोस्तों, सबसे पहले इसको स्टार्ट करते हैं हम लोग। Okay, that is to divide a monomial, monomial मतलब सिंगल टर्म होना चाहिए उसके अंदर, a monomial, to divide a monomial by a monomial, ठीक है। मोनोमियल को मोनोमियल से अगर हम डिवाइड करते हैं तो कैसे हम लोग करेंगे। ओके, अब जैसे कि मैंने आपको बताया था मोनोमियल का मतलब हो सकता है seven x, five x square, thirty six x square, cube, four, जो भी आपको लेना है, यानी कि एक सिंगल टर्म है, एक ही सिंगल है ना, तो उसको मोनोमियल बोलते हैं। तो सिंगल वाले को सिंगल से कैसे डिवाइड कर सकते हैं वो मैं आपको सॉल्व करके दिखाने वाला हूं। तो let's take example here. Question पूछा है divide fifteen p cube by three p, ठीक है ना। यहाँ पे क्वेश्चन है डिवाइड, ऐसा लिख के आएगा आपको एग्जाम में, डिवाइड फिफ्टीन पी क्यूब बाय किससे करना है आपको, थ्री पी से करना है। ये आपका जो क्वेश्चन दिया हुआ है टेक्स्ट बुक में वो मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, जो आपके बुक में है मेंशन वही मैं कराने जा रहा हूँ। That is fifteen p cube divide by p. तो आप कैसे करते हो डिवाइड, इस तरह करते हो हमेशा से, अंदर ये जाएगा, that is fifteen p cube को डिवाइड करना है, किससे करना है, थ्री पी से करना है। अब इसको डिवाइड कैसे करोगे, अक्सर तो आपने अभी तक नंबर्स को ही डिवाइड किया होगा, दैट इज दस को टू से, ऐसे छोटे छोटे नंबर्स, थोड़े बड़े बड़े नंबर्स आपने डिवाइड किया, लेकिन उसमें सिर्फ नंबर होते थे। यहाँ पे आपके पॉलिनोमियल्स भी आ गए, यानी कि अल्फाबेट्स भी आ गए, ठीक है। कैसे करना है, बहुत सिंपल प्रोसेस है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस सोचो नंबर नंबर से डिवाइड होता है, अल्फाबेट अल्फाबेट से डिवाइड होता है। बहुत सिंपल है, दिमाग में ये कंसेप्ट ध्यान में रखना, नंबर नंबर से होता है, अल्फाबेट अल्फाबेट से डिवाइड होता है। ओके, तो यहां पे फिफ्टीन नजर आ रहा है, यहां पे थ्री आ रहा है, कट सकता है, यस we know, three five जा फिफ्टीन, ठीक है, थोड़ा और अच्छे से लिखते हैं इसको, थ्री फाइव जा फिफ्टीन होता है, ये तो हमें पता है ना, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो गया, यहाँ पे फिफ्टीन आ जाएगा नीचे। अब ये पी है, यहाँ पे पी क्यूब है, तो मुझे बताओ पी के साथ ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि पी क्यूब आएगा। अब यहाँ पे एक पी है, यहाँ पे तीन क्यूब चाहिए, यानी कि पी स्क्वायर करना पड़ेगा, पी टू करना पड़ेगा, तो ये पी और ये पी स्क्वायर मिलकर पी क्यूब बनाएंगे, यानी कि थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो गया, और ये पी और ये पी स्क्वायर मिलकर क्या हो जाएंगे, पी क्यूब हो जाएंगे। तो इन शॉर्ट का मतलब ये हुआ कि three p multiply by five p square will get fifteen p cube. इसको माइनस करना होता है डिवाइड में, आपको पता ही है, p cube minus p cube is zero, fifteen minus fifteen is zero, directly पूरा कट जाएगा, तो आपका जीरो जीरो आ जाएगा। ये आपका क्या होता है, रिमाइंडर होता है, ये आपका होता है क्वोशेंट, ये आपका होता है डिवीजर, ठीक है, और ये क्या होता है, डिविडेंट। ये आपको पता ही है, बेसिक चीज फिर से बता रहा हूं दोस्तों, ये सब चीज कोई नहीं बताएगा मेरे अलावा, ठीक है ना। तो ये सब बेसिक चीज आपको पता चल गया, यानी कि आप देख सकते हो आपका आंसर आ गया। दैट इज आंसर क्या होता है, ये आंसर नहीं होता, ये आंसर होता है। दैट इज आपका फिफ्टीन पी क्यूब को थ्री पी से जब डिवाइड किया तो आप, आपका आंसर आया फाइव पी स्क्वायर, और दिस इज द आंसर. और यही मेथड है, बट इतना इजी आपको एग्जाम में पूछेगा नहीं, थोड़ा सा हार्ड पूछेगा ताकि थोड़ा सा वो दिमाग आपको लगाने का मौका दे, तो वो चीज ध्यान में रखना, बाकी बहुत सिंपल है। और एक एग्जाम्पल आपको करा देता हूं ताकि आपको और थोड़ा अच्छे से क्लियर हो जाए, और आज का लेक्चर फिर हम लोग स्टॉप करेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि how to divide a monomial by monomial आपको समझ गया। अगला जो टॉपिक आएगा वो मैं आपको बताऊंगा पॉलिनोमियल को कैसे डिवाइड करेंगे, लेकिन एक और एग्जाम्पल सीख लेते हैं इसका ताकि आपको और अच्छे से थोड़ा सा समझ में आ जाए। ये तो हो गया हमारा पहला एग्जाम्पल मोनोमियल बाय मोनोमियल का। अब मोनोमियल बाय अ मोनोमियल का एक और एग्जांपल मैं आपको कराता हूं। ओके, क्या दिया हुआ है, minus thirty six raise to four, ठीक है, सेकंड कर लेते हैं इसको, माइनस थर्टी सिक्स क्या है, एक्स रेस टू फोर है, ठीक है, डिवाइड करना है, किससे डिवाइड करना है हमें, माइनस नाइन एक्स से।
माइनस नाइन एक्स है, ठीक है। चलो इसको डिवाइड करेंगे। पहले सबसे पहले आप कॉलम बना लो जैसे करते थे आप, ठीक है। क्या है ये, minus thirty six x raise to four, चलो लिख दिया मैंने, बाहर है माइनस नाइन एक्स, इसे करते हैं हम लोग, ठीक है। अब मुझे करना क्या है यहाँ पे, जैसे मैंने बोला साइन जो माइनस माइनस है थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, थोड़ी देर के लिए माइनस का साइन मैं क्या करता हूँ हटा देता हूँ, मुझे पता नहीं है कि क्या है, चलो ठीक है ओके। अब मैं क्या करूंगा, जैसे मैं हमेशा एक चीज पे फोकस रहता हूं कि आपको अगर कभी भी ऐसा डिवाइड आया तो आपको ये सोचना है कि नंबर नंबर से ही डिवाइड होता है, अल्फाबेट अल्फाबेट से होता है, ये गुरु मंत्र है, ये याद रखना, ओके। तो नाइन और थर्टी सिक्स में कुछ कनेक्शन नजर आ रहा है, वी नो दैट नाइन के टेबल में थर्टी सिक्स आता है, यस, नाइन फोर जा जो होता है वो थर्टी सिक्स होता है, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, ठीक है, बराबर है ना, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स होता है। और ये माइनस पहले से ही था ना यहाँ पे, इसके लिए अगर कोई भी माइनस वाला चीज मल्टीप्लाई होता है पॉजिटिव से तो ये भी बन जाएगा माइनस, और एक्चुअल में तो हमें माइनस ही करना होता है, बराबर ना। Minus nine x multiply by four की, minus nine multiply by four किया तो माइनस थर्टी सिक्स आया, ये तो आपको पता चल गया ना, मैं सिर्फ अभी नंबर ले रहा हूँ। Minus nine multiply by four is minus thirty six, यह आपको पता चला, ठीक है। अब एक्स की बारी है, यहाँ पे मुझे एक्स रेस टू फोर चाहिए, यहाँ पे सिर्फ एक ही एक्स है, तो मतलब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एक्स क्यूब लगाना पड़ेगा, तभी तो वो डिवाइड कर पाएगा। तो nine x multiply by four x cube करूंगा तो ये हो जाएगा thirty six x raise to four, ये माइनस और ये माइनस मिलके क्या बना देंगे दोस्तों, प्लस बना देंगे। इसका मतलब हमें यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये माइनस और वो प्लस मिलके क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे, यानी कि ये बन जाएगा जीरो जीरो। आ रहा है समझ में दोस्तों, बहुत सिंपल है। क्या हो रहा है यहाँ पे, माइनस तो पहले से करना होता है, ये माइनस मल्टीप्लाई करके आया और ये माइनस पहले से क्वेश्चन में था, तो ये माइनस तो पहले से ही है, लेकिन ये माइनस ये माइनस मिलके क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, और ये माइनस प्लस माइनस माइनस हो गए, तो प्लस माइनस माइनस is zero, आ गया आंसर, कैंसिल होके। समझ में आ रहा है? तो वो चीज आपको ध्यान में रखना है, बहुत सिंपल है। और इसी प्रकार आपका आंसर क्वोशेंट जो है फोर एक्स क्यूब, क्वोशेंट जिसको बोलते हैं वो हमारा आंसर होता है यहाँ पे ऊपर वाला, ये आपका आंसर आ गया। और आपको क्लियर हो गया होगा कि how to divide a monomial by a monomial. और भी बहुत सारे एग्जांपल्स है, लेकिन उसको हम लोग करेंगे हमारे अगले लेक्चर में। और आपको आगे आने वाला जो लेक्चर रहेगा हमारा, उसमें और भी बहुत सारे बेहतरीन चीजें बताने वाले हैं, यानी कि how to divide a binomial. अब मोनोमियल मतलब सिंगल टर्म था, एक ही टर्म है ना, देखो एक ही टर्म है यहाँ पे। अब यहाँ पे दो दो टर्म रहेंगे कि something x plus something x square, ऐसा कुछ दो दो टर्म रहेंगे, उसको ऐसे डिवाइड करना, जो कि बहुत ही मजेदार होने वाला है, आपको काफी मजा आएगा करने में। तो आपको बस हमारे अगले लेक्चर का इंतजार करना है और कुछ नहीं दोस्तों। आप फटाफट से आ, हम लेकर आ जाएंगे हमारा अगला लेक्चर वीडियो, जिसमें और भी कुछ बेहतरीन एग्जांपल्स और आगे के टॉपिक्स की शुरुआत करेंगे। बस आपको कुछ ही दिन का इंतजार करना है, हम जब भी हमारा मैथ्स का अगला लेक्चर अपलोड करेंगे आपको पता चल जाएगा। तो बस आपको यही करना है कि कैसा लगा है हमारा आज का लेक्चर वीडियो, और हमने एक नया जो चैप्टर स्टार्ट किया आपके लिए, चैप्टर नंबर टेन जो कि है पॉलिनोमियल्स वाला, कैसा लगा है प्लीज अपना जो जेन्युइन कमेंट है, हॉनेस्ट रिव्यू जो है दोस्तों, कमेंट करके जरूर से बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। बहुत ही अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट करते हो तो। एंड दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, यूजफुल लग रहा है, ये चैप्टर आपको आगे आने वाले टाइम में मजेदार लग रहा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को, फटाफट से शेयर करो एंड बता दो कि सर यहाँ पे एक और न्यू चैप्टर के साथ आ चुके हैं जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही मजेदार होने वाला है। तो फटाफट से हर एक को शेयर कर देना। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.